नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। श्री स्वामी श्रद्धानंद की पुण्य स्मृति में आज का हमारा यह विशेष लेख आपके सामने प्रस्तुत है। इस लेख के लेखक हैं पंडित गंगा प्रसाद उपाध्याय। आइए आगे बढ़ें, विषय की ओर चलें। आपको बता दें, वैदिक राष्ट्र पर हम लगातार वेद के सिद्धांतों से जुड़ा विषय आपके लिए लेकर आते हैं। इसीलिए वैदिक राष्ट्र को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट करें। धन्यवाद। श्रद्धया अग्नि समिध्यते श्रद्धयहुते हवि श्रद्धया कृतयज्ञेन श्रद्धयानंदो भविष्वरा। यूँ तो आर्य समाज किसी भी समय श्री स्वामी श्रद्धानंद जी को भुला नहीं सकता, परंतु 1946 ईस्वी का दिसंबर मास विशेष रूप से स्वामी जी की याद दिलाता है। पूर्वी बंगाल की विपत्ति, नोआखाली का हत्याकांड, कई ऐसी घटनाएं हैं जो रह रहकर स्वामी जी की याद दिलाती हैं। स्वामी जी महाराज का जीवन इस समय हमको कितना सहारा देता है, इसका अनुमान लगाना कठिन है, परंतु महापुरुषों की स्मृति का एकमात्र उपयोग यह है कि हम अपने जीवन को उस स्मृति से प्रभावित करें। ना स्मरयन्ति त्वहि जीवनानि शुभानि सर्वाणि महाजनानां स्वजीवनं श्रद्धायतुं समर्था वयं स्वस्मरं यथा त आसन अस्मासु मृत्युश्च मुखं गतेषु तज्जेम जीवनानि पद किंचितानि आगन्तुकानां सुसहायार्थं रेणौ तटे कालामहोदधिश्च इमानि चिन्वानि विलोक्य येन गंभीर संसार समुद्रयात्री भाग्य विंचाहतः भग्नपोतः समवहे तेकम हताश बंधुतः। हम भी अपने जीवन को उन्नत कर सकते हैं। इस संसार से प्रेरणा करते हुए ऐसे चिन्ह काल रूपी समुद्र की रेत पर छोड़कर जा सकते हैं जिनको देखकर निराश व्यक्तियों के अंदर भी आशा का संचार हो जाए। आर्य जाति इस समय संकट में है, इसका जहाज टूटा पड़ा है, चारों ओर समुद्र में तूफान उठा हुआ है। ऐसे समय स्वामी श्रद्धानंद जी की पूर्ण स्मृति ही हमें उन्नति के पथ पर आगे चलने में सहायता मिल सकती है। स्वामी श्रद्धानंद जी ने आर्य समाज में क्या किया आर्य समाज के लिए, यह प्रश्न ही नहीं। प्रश्न तो यह है कि उन्होंने क्या नहीं किया। संगठन, साहित्य, संस्था तीनों विभागों में उनकी बुद्धि और उनके परिश्रम के चमत्कार दिखाई पड़ते हैं। परंतु समय एक ही बात पाठकों की ओर हम ध्यान आकर्षित करवाना चाहेंगे। इस समय मैं इस समय बलिदान भवन में बैठा हूँ, बलिदान की बात मैं सोच रहा हूँ। सार्वदेशिक सभा के जन्म में पूज्य स्वामी जी के विशेष यत्न रहे, यही उनका प्राणांत हुआ। अतः सार्वदेशिक सभा पर उनकी अंतिम छाप है। जब सार्वदेशिक सभा खोली गई थी, इस समय आर्य समाजों को, विशेष कर शक्तिशाली आर्य समाजों को इसकी कुछ अधिक परवाह नहीं थी। हर एक समझा समाज समझता था कि काम तो चले रहा है, परंतु दूरदर्शी लोग जानते थे कि जिस समाज में संगठन नहीं, वह चाहे कितना भी प्रबल क्यों ना हो, तूफान के झोंकों से सहन नहीं कर सकता। समाज का जो जो काम बढ़ा, उसकी कठिनाइयाँ भी बढ़ने लगी।
आवश्यकता प्रतीत हुई कि समस्त आर्य जगत को मिलकर काम करना चाहिए। हमारी सब शक्तियाँ केंद्रीभूत होनी चाहिए। हैदराबाद के सत्याग्रह ने दोपहर के सूर्य के समान स्पष्ट कर दिया कि केंद्रीय शक्ति में कितना प्रभाव है। यदि उस समय सार्वदेशिक सभा न होती तो हमको कभी सफलता प्राप्त न हो सकती थी। सिंध और सत्यार्थ प्रकाश आंदोलन के समय में भी यही बात ठीक जचती है। इसीलिए आवश्यकता है कि स्वामी श्रद्धानंद जी की पुण्य स्मृति को इस प्रकार से मनावें कि समस्त आर्य जगत की सामूहिक शक्ति एक स्थान पर केंद्रित हो सके। सार्वदेशिक सभा के क्षेत्र बृहद विस्तृत हैं। इसको इस भूमंडल पर कार्य करना है जिसकी परिविधि पच्चीस हजार मील, जिसका व्यास आठ हजार मील से ऊपर है। आर्य समाज के क्षेत्र में सूर्यास्त नहीं होता, अपितु सदा मध्याह्न रहता है। इतनी विशाल संध्या संस्था की शक्ति और सामर्थ्य कितना विशाल होना चाहिए, इसमें संदेह नहीं कि सार्वदेशिक सभा की लोकप्रियता बढ़ रही है। अभी हमने नोआखाली के लिए अपील की है और प्रायः सभी आर्य समाज और भाई अपनी शक्ति के अनुसार धन भेज रहे हैं। उन्हीं के सहारे सभी ने पूर्वी बंगाल में अपने सहायता के क्षेत्र खोले हैं। आर्य जनता को यह सुनकर प्रसन्नता होगी कि उनके काम को लोग प्रशंसा की दृष्टि से देख रहे हैं। परंतु हमको केवल विपत्ति के समय ही काम तो नहीं करना, हमारा अधिक काम तो शांति के समय होना चाहिए। बाहर आक्रमणों से बचने के अतिरिक्त हमारा मुख्य काम है हमारी आंतरिक शक्ति बढ़े और हमारे काम में निरंतर हो। मैं देखता, हमने देखा है कि इसमें बहुत बड़ी कमी है। सभा के साधन बहुत ही संकुचित हैं। मैं यहीं दो तीन बातें लिखता हूँ। आजकल बिना एक अखबार के अपनी आवाज़ जनता तक नहीं पहुंचाई जा सकती। कांग्रेस की ओर देखो, कितने पत्र हैं जो कांग्रेस की नीति को प्रतिदिन प्रातःकाल संसार भर में फैला देते हैं। क्या आर्य समाज का कोई भी एक पत्र है? ठीक, पत्र निकालने के लिए पैसा लगता है, परंतु पत्र के बिना कितना अधूरा रहता है। हमको दूसरों के मुखों से बोलना पड़ता है। वे नहीं चाहते कि हमारी आज्ञा पर अपना मुख खोलें। उनको क्या गरज पड़ी, हम गूँगे हैं, हमारा गूंगापन दूर होना चाहिए। सार्वदेशिक सभा के पास एक बढ़िया प्रेस और एक श्रेष्ठ अखबार होना चाहिए। केवल भारतवर्ष में ही पचास लाख आर्य और दो हज़ार से अधिक समाजें हैं। यदि पचास लाख चौथाई अर्थात बारह लाख आर्य चार चार आने इस काम के लिए दें तो प्रेस और पत्र दोनों चल सकते हैं। सभा के पास एक उम्दा प्रकाशक विभाग होना चाहिए जिसमें सब प्रसिद्ध भाषाओं का साहित्य होना चाहिए। इसे व्यापारिक ढंग पर चलाया जाए जिसमें प्रचार में कठिनाई ना हो। एक लाख की पूंजी से यह काम आरंभ किया जा सकता है, परंतु इसके लिए एक ऐसे अनुभवी सज्जन की आवश्यकता होगी जिसको व्यापार और साहित्य दोनों से प्रेम हो। आर्य समाज में साहित्यकारों का अभाव नहीं है, अभाव है उन साधनों का जिनसे साहित्य में वृद्धि हो सके। तीसरी चीज़ है संगठन। आर्य समाजियों को पाश्चात्य लड़ाई झगड़ों को देखकर यह विश्वास हो गया है कि लड़ाई झगड़े उन्नति के चिन्ह और उन्नति के साधन हैं। अतः हम में जो शक्तिशाली हैं वे संगठन को ढीला करने में अपनी शान समझते हैं। इससे जन धन शक्ति तीनों का हास होता है। परंतु कठिनाई यह है कि यह बात कहा किससे जाए। जो मानने को तैयार हैं वे लड़ने नहीं, और जो लड़ते हैं उनको हमारी बात सुनने का अवसर या अवकाश नहीं। फिर भी कुछ तो करना ही होगा।
यह तो मानना ही होगा कि स्वामी श्रद्धानंद जी अब आकर हमारी विपत्तियों को दूर नहीं कर सकते, अब वे हमारे मध्य नहीं हैं। अब तो केवल उनकी स्मृतियों से ही शिक्षा ग्रहण करनी है। स्मृति मनाने का यह अर्थ तो नहीं है कि हम हाय हाय करें, तालियों की तरह, ताजियों की तरह अपनी छाती पीटें। हमारा कर्तव्य है कि जो काम श्री स्वामी श्रद्धानंद जी को बहुत प्रिय था उसे बढ़ाने का यत्न करें। गंगा ज्ञान सागर पुस्तक से सभार रूप से यह लिया गया है और इसके लेखक हमने आपको बताया पंडित गंगा प्रसाद उपाध्याय जी हैं। इस तरह के अन्य वैदिक लेखों के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट करें। धन्यवाद।